भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी से गजलक्ष्मी व्रत शुरू होते हैं सोलह दिन के लिए। इन व्रत को करने से माता महालक्ष्मी की, अष्टलक्ष्मी की, गजलक्ष्मी की हमें कृपा प्राप्त होती है, हमारे जीवन की सभी परेशानियां दूर होती हैं। व्रत पूजा करने के बाद कथा सुननी बहुत ज़रूरी होती है, तभी हमें व्रत के पूजा के पूर्ण परिणाम प्राप्त होते हैं। तो कथा कौन सी है, अब मैं आपको वो सुना रही हूँ। प्राचीन समय की बात है कि एक बार एक गांव में एक गरीब ब्राह्मण रहता था। वह ब्राह्मण नियमित रूप से श्री विष्णु भगवान का पूजन किया करता। उसकी पूजा भक्ति से प्रसन्न होकर उसे भगवान श्री विष्णु ने दर्शन दिए और ब्राह्मण से अपनी मनोकामना मांगने के लिए कहा। ब्राह्मण ने लक्ष्मी जी का निवास अपने घर में होने की इच्छा जाहिर की। यह सुनकर श्री विष्णु भगवान ने लक्ष्मी जी की प्राप्ति का मार्ग ब्राह्मण को बता दिया। मंदिर के सामने एक स्त्री आती है जो यहाँ आकर उपले थापती है, तुम उसे अपने घर आने का आमंत्रण देना। वह स्त्री ही देवी लक्ष्मी है। शुभ मुहूर्त और महत्व में देवी लक्ष्मी जी तुम्हारे घर आने के बाद तुम्हारा घर धन और धान्य से भर जाएगा। यह कहकर श्री विष्णु भगवान चले गए। अगले दिन सुबह चार बजे ही मंदिर के सामने बैठ गया। लक्ष्मी जी उपले थापने के लिए आई तो ब्राह्मण ने उनसे अपने घर आने का निवेदन किया। ब्राह्मण की बात सुनकर लक्ष्मी जी समझ गईं, यह सब विष्णु भगवान के कहने से ही हुआ है। लक्ष्मी जी ने ब्राह्मण से कहा कि तुम महालक्ष्मी व्रत करो। सोलह दिन तक व्रत करने और सोलहवें दिन रात्रि को चंद्रमा को अर्घ देने से तुम्हारा मनोरथ पूरा होगा। ब्राह्मण ने देवी के कहे अनुसार व्रत और पूजन किया और देवी को उत्तर दिशा की ओर मुंह करके पुकारा। लक्ष्मी जी ने अपना वचन पूरा किया। उस दिन से यह व्रत इस दिन उपरोक्त विधि से पूरी श्रद्धा भाव से किया जाता है। माता महालक्ष्मी ने उस ब्राह्मण पर जैसी कृपा करी, सुनने वाले पर, पढ़ के कहानी पढ़ने वाले पर, सभी पर माता कृपा करना, सभी के ऊपर कृपा दृष्टि रखना, उनके जीवन की सारी परेशानियां दूर करना। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल पर बने रहिएगा और मेरे चैनल shyamsakhiseema को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपने इष्ट मित्रों के साथ इस कहानी को शेयर भी कीजिएगा।